इंडिया में विभिन्न श्रेणी का परिवारों में ज़्यादातर लोग लंच और डिनर हिसाब से रोटी का उपयोग करते हैं और ये रोटी आता है गेहूं से। गेहूं का आप उपज देखेंगे तो पूरा इंडिया में उत्तर प्रदेश एक स्टेट है जहां सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पादित होता है। रिकॉर्ड उत्पादन निर्भर करते हैं गेहूं का पैकेज ऑफ प्रैक्टिस का ऊपर और उसमें जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज किया गया है उसका ऊपर। इंडिया में गेहूं का एवरेज प्रोडक्शन है सत्रह क्विंटल पर एकड़। तो ये एवरेज प्रोडक्शन से आप कैसे ज़्यादा उपज ले सकते हैं, आज का वीडियो उसी का ऊपर है। गेहूं में जितना सारी एडॉप्शन आप लोग करते हैं उसको छोड़ के भी ये एडॉप्शन को आप एडॉप्ट करके देखिए, हम लोग कॉन्फिडेंट है आपका उपज वृद्धि होगा। 35 से 40 दिन का अंदर आप दूसरा सिंचाई दे रहे हैं तो ये बढ़िया है, क्योंकि इसी समय से ही पौधा का कल्ले फूटना शुरू होता है और वेजिटेटिव ग्रोथ इस समय से ही स्टार्ट होता है। वेजिटेटिव ग्रोथ बहुत बढ़िया करने के लिए इस समय तीनों जो पौष्टिक तत्व है इसका ज़रूरत होता है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास का। इसीलिए आप जो टॉप ड्रेसिंग के लिए खाद दिए हैं उसको छोड़ के भी आप एन पी के जो foliar spray मिलता है आप उसको स्प्रे कर देंगे तो इसका वेजिटेटिव ग्रोथ एक्सीलेंट हो जाता है। एक एकड़ के लिए foliar spray उन्नीस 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 एक के जी का ज़रूरत होता है। एक के जी जो foliar spray है ये 100 से 150 लीटर पानी में घोल के एक एकड़ में स्प्रे कर देंगे तो ये बढ़िया रिजल्ट देते हैं। इसका दाम लगभग 170 से 200 रुपया तक होता है। काफ़ी Kisan bandhu इसको जांच करने के लिए किया गया था कि बारह बत्तीस सोलह अपना खेत में उसको पानी में घोल के स्प्रे किए थे उन्नीस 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 का बदले में, तो इसमें भी बढ़िया रिजल्ट मिला है। तो इसका भी आप लगभग 100 ग्राम एक टंकी 15 लीटर पानी में घोल के स्प्रे करेंगे तो ये भी बढ़िया रिजल्ट देते हैं। गेहूं पौधा का उम्र जिस समय 50 से 55 दिन है इसी समय बालियां निकालना शुरू होता है। तो बालियां निकालने का समय जो फूल उसमें आता है इसमें सही से पोलिनेशन और बीज गठन करने के लिए फास्फोरस और पोटास का प्रचुर परिमाण में ज़रूरत होता है। Foliar spray एक माध्यम है जिस माध्यम से आसानी से पौधा को ये दिया जा सकता है। जीरो बावन चौंतीस जो foliar spray है इस समय इसको स्प्रे करेंगे तो बढ़िया रिजल्ट देते हैं। इसका भी डोज सेम होगा, एक एकड़ के लिए एक के जी और आपका सौ से डेढ़ सौ लीटर पानी का जरूरत होगा। बोरोन पोलिनेशन के लिए बहुत मदद करते हैं, इसीलिए जीरो बावन चौंतीस जो एनपीके है उसका साथ बोरोन मिक्स्ड कर देंगे पार टैंकी में 30 ग्राम करके, तो ये और बढ़िया रिजल्ट देते हैं। गेहूं पौधा का उम्र जिस समय 60 से पैंसठ दिन है इसी समय बीज का गठन शुरू हो जाता है और पोटास का परिमाण जब कमी हो जाता है तो प्रोडक्शन कम कर देते हैं। तो इसीलिए इस समय पोटास का जरूरत होता है, क्यों कि ये बीज को क्या करते हैं, पुष्ट बीज तैयार करते हैं और बीज का वजन बहुत अच्छा होता है और ये चमकदार होता है। तो इसी समय foliar spray में आप जीरो जीरो पचास करके जो एनपीके मिलता है उसको स्प्रे कर देंगे तो बढ़िया रिजल्ट देते हैं। दूसरा एनपीके का जैसे डोज था इसका भी डोज सेम होगा।
एक एकड़ के लिए एक केजी का ज़रूरत होगा और 100 से 150 लीटर पानी का ज़रूरत होगा। नॉर्मली गेहूँ प्रोडक्शन के लिए जैसे हम लोग टॉप ड्रेसिंग और बेसल डोज देते हैं, वो करते रहेंगे। साथ में ये अलग से करना होगा, जो एकड़ में खर्चा साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपया बढ़ जाता है। बट प्रोडक्शन का मात्रा बहुत परिमाण में बढ़ता है, जहाँ पे प्रोडक्शन ट्वेंटी से थर्टी परसेंट तक इंक्रीज हो जाता है। चैनल का तरफ से आपसे रिक्वेस्ट है कि कम से कम आप आधा बीघा ज़मीन में इसको करके देखिए, उसके बाद क्या रिजल्ट हो रहे हैं ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। हम लोग कॉन्फिडेंट है आपका प्रोडक्शन इंक्रीज होगा। तो गेहूं का प्रोडक्शन बढ़ाने का आसान तरीका का वीडियो यहीं तक है। इस वीडियो का माध्यम से आपको कुछ जानकारी दे पाया हूं तो ज़रूर इसको लाइक करिए। आप लग रहे हैं कि दूसरों को शेयर करना चाहिए तो प्लीज़ इसको शेयर करिए और आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करिए। थैंक यू पूरा वीडियो देखने के लिए। जय किसान, जय भारत।